मन्वर मुझे बड़ा ही आश्चर हुआ जब ये वंतिस पेज के विभास्टर में कहीं पर भी अजुद्ध्या का नाम नहीं है मर्जादा प्रोशोत्तम राम की धर्ति का नाम नहीं है जहां से मर्जादा केवल अजुद्ध्या में ही नहीं सारे देश में मर्जादा अंबित हुई है उसका कहीं चित्र नहीं है सबसे दुखत पहलू है मन्वर सबसे दुखत पहलू है कि स्टेशन से आकर के केवल हिंदुस्तान कहीं नहीं दुनिया के ना जाने कितने लोग प्रभु राम, स्री राम के मंदिर का दर्शन करने के लिए जाते हैं, एक किलो मीटर की सड़क है, इतनी गंदगी है, इतनी गंदगी है, कि लगता है सारी दुनिया की गंदगी अजोद्या में आ गई है, लेकिन अफसोस के साथ कहना है, हमारे उत्तर देश के हर जिलों में सरकी रेट बना है, लेकिन आज साथ साल हो गया है, फैराबाद के अजोद्या के किसानों के जमीनों के लिए सरकी रेट ना बनने के कारण, उनकी जमीनों को कौणियों के दाम पर बाही लोगों को बसाने का काम किया है, मैं आपके प्रति बहुत ही आभारी हूँ कि आपने दुनिया के बिशालतम लोकतंत के मंदिर में मुझे अपना विचार रखने का मौका दिया है मैं आपके प्रति बहुत ही आभारी हूँ और आज इस आदली सदन में उन तमाम मानिये सदुस्यों के प्रति आभार प्रकट करता हूँ उनका अभिरन्न करता हूँ, स्वागत करता हूँ, बधाय देता हूँ, जो आज इस महान सदन में अपने पेच्छेत्रों से जीत काए हैं मानिए स्वापती जी, मैं अपने नेता, मानिए अखलेश यादो जी के प्रति आभार प्रकट करता हूँ कि उन्होंने एक ऐसी सीट जो अजोध्या में है, प्रभू स्री राम मर्जादा पुशुत्रम राम की धर्ति पहे, जिस सीट के लिए चोवन फैलावाद के लिए देश और दुनिया की निगाहे लगी थी और आज मानिवर, आज जब चुनाव हो गया है, जब वहां की देवत्तुल्य मत्रदाताओं ने मुझे चुनाव जिता कर भेजा है, तो आज केवल हिंदुस्तान में ही नहीं, सारी दुनिया में चर्चा है मानिवर, मैं देवत्तुल्य मत्रदाताओं को आभार प्रगट करता हूँ, रभू स्री राम के प्रती अपनी आस्था आभार प्रगट करता हूँ, और मैंने महा महीं राष्ट्पती जी के अभ्यवास्टन को सुनाव देखा मानिवर, ये 39 प्रिष्ट का है, लेकिन मुझे खेद है कि महा महीं राष्ट्पती जी का नाम यहां होना चाहिए था, जहां संसत के समझ भारत की राष्ट्पत का अभिवास्टन ये दुनिया के में किस तरह के में सज जाएगा, हमारे देश में कौन से राष्ट्पती है, उनका क्या नाम है, इसको मानिवर होना चाहिए था मानिवर मुझे बड़ा ही आश्चर हुआ, जब ये उन्तिस पेच के विभास्टन में कहीं पर भी अजुद्ध्या का नाम नहीं है, मर्यादा प्रोशोत्तम राम की धत्यांद्थि का नाम नहीं है, जहां से मर्यादा के वल अजुद्ध्ध्या में हि सारे देश में मर जादा अंबित हुई है उसका कहीं चित्र नहीं है मानुवर मुझे बड़ा ही अफ्सोस हुआ कि अभी पर्षों में गया था अजोद्या में वहां की गलियों को देखा था कीशर भरा है और जहां पर हमारे देश के आधरिये प्रधानमंति जी ने छे महिने पहले एक रेलवे स्टेशन का जो अजोद्या के नाम है उसका उधाटन किया था देर सो से जादा बाउंडरी वाल है धह गई है और सबसे दुखत पहलू है मन्वर सबसे दुखत पहलू है कि स्टेशन से आकर के के वर हिंदुस्तान कहीं नहीं दुनिया के ना जाने कितने लोग प्रभू राम स्री राम के मंदिर का दर्सन करने के लिए जाते हैं एक किलो मीटर की सड़क है इतनी गंदगी है इतनी गंदगी है कि लगता है सारी दुनिया की गंदगी अजुद्या में आ गई है अब कैसे कैसे लोग कैसे कैसे लोग दर्सन करने के लिए जाते हैं प्रभू राम के मंदिर में जाएंगे तो सारी गंदगी को पैर से छप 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 करके जाएंगे और यहीं नहीं मनवर्ट मैं और आगे बढ़ा तो वहाँ पर जलाएं जलाएं एक अजुद्धा का प्रभू सिदाम के मंदिर के पास का है जलाएं महला पानी भरा है और इतना पानी भरा है और मनवर्ट गरीबों का महला है कमजोरों का महला है दल्टों का महला है और पानी भरा है और सुना है उसक लेकिन पता नहीं है यह पैसा कहा गया है इससे खर्च हो रहा है और मुझे बड़ा अफ्सोस हुआ कि वहां पर एरोडम बना है लेकिन एरोडम बने में गरीबों को किसानों को पैसा नहीं दिया गया और अफ्सोस की बात है कि हर साल मार्च के एंड में सरकी लेट बनता है सरकी लेट के द्वारा जमीलों का मूलिका निरहन होता है लेकिन अफ्सोस के साथ कहना पड़ता है हमारे उत्तर सर्देश के हर जमीलों में सरकी लेट बना है लेकिन आज साथ साल हो गया है फैड़ाबाद के अजद्या के किसानों के जमीनों के लिए सरकी लेट न बनने के कारण उनकी जमीनों को कौड़ियों के दाम पर बाही लोगों को बसाने का काम किया है हमारे नेता के पास ना जाने कितने लोग आए लेकिन हम कही कहा है मानवर कि हम मुअबजा दिलाएंगे हमारे नेता ने कहा था लेकिन मुअबजा नहीं मिला मनवर ये मर्जादा पुर्शोत तम्राम की साथी है वहां की मर्जादा को तोड़ा गया है